Hello friends, this is Nardeep Badwal. Welcome back to my channel Narru's Auto Vlog. दोस्तों, टोयोटा की most popular premium MPV Innova Hycross की पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ गई है, कस्टमर्स का काफ़ी अच्छा खासा रिस्पांस मिल रहा है। इस बात से जाहिर होता दोस्तों, मार्च 2023 में इसकी सेल्स फिगर की बात करें तो 5750 यूनिट्स की ज़बरदस्त बिक्री हासिल की है। इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि रिसेंटली टोयोटा इनोवा हाईक्रॉस MPV को इतनी ज़बरदस्त बुकिंग मिली है, कंपनी को कुछ समय के लिए इसके कुछ वेरिएंट्स की बुकिंग बंद करनी पड़ी। PREMIUM MPV लवर्स के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है, क्योंकि मारुति सुजुकी भी टोयोटा इनोवा हाईक्रॉस का रीबैज वर्जन भारतीय बाजार में लाने वाली है, जिसका नाम होगा दोस्तों एंगेज। और रिसेंटली मारुति सुजुकी ने इस नाम को रजिस्टर करने के लिए एप्लीकेशन फाइल भी कर दिया है दोस्तों। वहीं हम डिजाइन डायनामिक्स की बात करें तो मारुति सुजुकी एंगेज का जो फ्रंट प्रोफाइल है, रियर प्रोफाइल है, इनोवा हाईक्रॉस के मुकाबले टोटली डिफरेंट होने वाला है दोस्तों। हालांकि हेडलैम्प यूनिट में आपको इनोवा हाईक्रॉस की तरह ही एलईडी हेडलैम्प यूनिट सेटअप और नीचे horizontally day time running light देखने को मिलेगा। फ्रंट ग्रिल के बीचों बीच आपको यहाँ पे सुजुकी का बड़ा सा लोगो, जस्ट उसके नीचे फ्रंट पार्किंग कैमरा देखने को मिलेगा। साइड प्रोफाइल में आपको देखने को मिलेगा इनोवा हाईक्रॉस की तरह 18 इंच का एलॉय व्हील, 225 50 R 18 का यहाँ पे साइज रहने वाला है। चारों ओर बॉडी क्लैडिंग देखने को मिलेगा और साइड जो प्रोफाइल है बिल्कुल हूबहू इनोवा हाईक्रॉस की तरह देखने को मिलेगा। वहीं हाइब्रिड का यहाँ पे बैजिंग, ओआरवीएम आपको body colour, LED tone indicator की कॉम्बिनेशन में, जिस इसके नीचे साइड कैमरा आपको देखने को मिलेगा। फ्रंट में आपको रेन सेंसिंग वाइपर और रूफ लाइनिंग की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बहुत ही शानदार पेनोरमिक सनरूफ और बहुत ही शानदार roof rail, B pillar, C pillar पूरी तरह ब्लैक्ड आउट और ग्रैब हैंडल पे chrome finish as it is आपको देखने को मिलेगा। वहीं इसके डायमेंशंस की बात करें तो वो भी आपको यहाँ पे सिमिलर देखने को मिलेगा। Length 4755 mm, width 1845 mm, height 1785 mm, wheel base 2850 mm, ground clearance 185 mm, boot space 300 litre and fuel tank capacity 52 litre as it is रहने वाले हैं दोस्तों। रियर प्रोफाइल टोटली चेंज होने वाले हैं और जिसमें आपको देखने को मिलेगा shark fin antenna, integrated spoiler with high mounted stop lamp, defogger, rear wiper और बहुत ही शानदार LED tail lamp unit, number plate की जगह रिवर्स पार्किंग कैमरा और रियर बम्पर आपको ड्यूल टोन ब्लैक कलर का स्किड प्लेट आपको देखने को मिलेगा। और रियर प्रोफाइल में एलईडी टेल लैम्प यूनिट का डिजाइन टोटली चेंज होने वाले हैं मारुति सुजुकी एंगेज में। इंटीरियर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कीलेस एंट्री आपको देखने को मिलेगा। ओपन करते ही आपको डैशबोर्ड लेआउट बिल्कुल सिमिलर देखने को मिलेगा मारुति सुजुकी एंगेज में। डिफरेंस केवल यहाँ पे आपको स्टीयरिंग व्हील के ऊपर सुजुकी का लोगो देखने को मिलेगा, बाकी सारे फीचर्स एज इट इज रहने वाले हैं दोस्तों।
जैसे कि 8 way electrically adjustable driver seat, बहुत ही शानदार लेदर अपहोल्स्ट्री और वहीं height adjustable driver seat, large panoramic sunroof, dual zone automatic climate control और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन, 10.1 इंच का floating touch screen infotainment system, digital instrument cluster, 3 spoke tiltable telescopic multifunction steering wheel, leather wrapped में जिसके left side audio mounted control, right side cruise control देखने को मिलेगा। Push start stop button steering wheel के जस्ट लेफ्ट साइड देखने को मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। रियर कैबिन कंफर्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं कैप्टन सीट, जैसे कि इनोवा हाई क्रॉस में आपने देखा होगा। और यहाँ पे हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट सभी सीट पे, पीछे 3 पैसेंजर्स के लिए यहाँ पे सीट दिया गया है। और इंटीरियर में बैठते ही काफ़ी अच्छी खासी लेग रूम आपको देखने को मिलेगा। रियर पैसेंजर्स के लिए यहाँ पे मिल जाते हैं एसी के कंट्रोल, नीचे मोबाइल चार्जिंग की सुविधा। रियर सीट से फ्रंट की ओर देखें तो डैशबोर्ड का लेआउट बिल्कुल सिमिलर लगने वाला है, केवल यहाँ पे लोगों का ही डिफरेंस देखने को मिलेगा। वहीं लेग रूम काफ़ी अच्छी खासी और हेडरूम भी आपको एज it is देखने को मिलेगा, क्योंकि डायमेंशंस आपको सेम मिलने वाले हैं दोस्तों। साथ ही large panoramic sunroof Innova Hycross की तरह ही आपको देखने को मिलेगा। और रूफ माउंटेड यहाँ पे एसी वेंट दिए गए हैं, चारों ओर ग्रैब हैंडल। जैसे कि डायमेंशन सेम रहने वाले हैं तो उस हिसाब से यहाँ पे 300 लीटर का boot space as it is मिलने वाले हैं। रियर सीट को 50-50 स्प्लिट करके इंक्रीज कर सकते हैं बूट स्पेस को। स्पेयर व्हील मिलने वाले हैं जस्ट इसके अंडरनीथ, और वहीं टेल गेट के इनर साइड बटन दिया गया है, कुछ इस तरह पुश करके ऑटोमेटिक ये क्लोज हो जाता है दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो इलेक्ट्रिकली एडजस्टेड यहाँ पे दिया गया है। मारुति सुजुकी एंगेज में आपको सेम इंजन स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेगा, जैसे कि B S six point two R D and E twenty compliant two litre four cylinder fifth generation inline V V T petrol engine, जो कि 184 बी एच पी की पावर 6600 आरपीएम पे एंड 188 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करता है 4400 आरपीएम पे। ट्रांसमिशन आपको ऑटोमेटिक सीवीटी गियर बॉक्स का देखने को मिलेगा। वहीं हम सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो मारुति सुजुकी एंगेज में आपको देखने को मिलेगा 6 airbag, ABS with EBD, reverse and front parking sensors, 360 degree camera, seat belt reminder, driver side and co passenger side, keyless entry, central locking, ISOFIX child seat anchorage, tire pressure monitoring system, day night automatic IRVM, pretensioner and force limiter seat belt, engine immobilizer, front impact beam, side impact beam, anti-theft device, speed alert system, speed sensing, auto door lock, impact sensing, auto door unlock, traction control, brake assist, hill assist, hill descent control, electronic stability control, vehicle stability control, automatic headlamp unit, follow me home headlamp unit, crash sensors, engine checking warning, door ajar warning जैसे प्रीमियम सेफ्टी फीचर्स आपको मारुति सुजुकी की अपकमिंग MPV एंगेज में देखने को मिलेगा।
maruti suzuki इस अपकमिंग MPV को बेच सकती है नेक्सा डीलरशिप के तहत और अनुमान जता रही है 10,000 यूनिट पर महीने की जो है सेल्स फिगर रह सकती है इस MPV की। और ये लॉन्च हो सकती है एंड ऑफ 2023 और अर्ली 2024 में, जो कि 50 टू 1 लाख रुपीस सस्ती हो सकती है टोयोटा इनोवा हाईक्रॉस के मुकाबले। ये थी दोस्तों maruti suzuki की अपकमिंग PREMIUM MPV के बारे में इंफॉर्मेशन। आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और एक लाइक तो बनता है। चैनल को सब्सक्राइब के बगैर बिल्कुल मत जाएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पे रोजाना ही ऑटोमोबाइल सेक्टर से जुड़ी news, reviews, test drives, walk arounds, comparison, accessories आपसे साझा करता रहता हूं। तो चले दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद।